नमस्कार सातियों मैं डॉक्टर एस के मानों यूट्यूब के इस क्लास में आपका स्वागत करता हूं जैसा कि कल के क्लास में हम लोगों ने प्राचीन भारती इतिहास के स्रोत क्या है प्राचीन भारती इतिहास को समझने के कौन-कौन से स्रोत हैं और उन स्रोतों के माध्यम से हम अपने प्राचीन भारती इतिहास को कैसे समझ सकेंगे कैसे अध्यन कर सकेंगे इसको एक flowchard के माध्यम से हम लोगों ने मोटे तोर पे मोटा मोटी उसको समझा था फिर उसमें हम लोगों ने ये देखा था कि जो प्राचीन भारते इतिहास को समझने का जो पुरातात्तिक शरोत है उस पुराताथ स्रोफ की अंतरगत हम लोगों ने बैसिकली अभलेक पर बात किया था रिकौर्ड्स पर बात किया था कि जो अभलेक है वो उनके माध्यम से हम कैसे अपने ideal skill को समझ सकते हैं अभलेखों में हमने कुछ अभलेखों के बात किया था और आज उसी क्रम में हम लोग प्राचीन भारती इतिहास को समझने में इसमारक और भवन अर्थत, Monuments and Buildings, Temples, मंदिर ये किस तरह से प्राचीन भारती इतिहास को समझने में सहायक सिद्ध होते हैं इस बात पर चर्चा करेंगे तो Archaeological Sources के अंतरगत, अर्थत, Archaeological Sources के अंतरगत, इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग जो Archaeological Sources हैं उनमें यानि की पुरातात्तिक स्रोत और इस पुरातात्तिक स्रोत के अंतरगत, हम लोग जो आज बात करेंगे, जो चर्चा करेंगे, वो Monuments and Buildings पर बात करेंगे, तो पुरातात्तिक स्रोत के अंतरगत, जैसे अभिलेक हैं, और उनसे प्राचीन भारती इतिहास को हमें समझने में सहायता मिलती है, वैसे ही, इसमारक्यों भवन, ये भी एक स्रोत है, ये भी एक माध्यम है, जो प्राचीन भारती इतिहास को समझने में सहायक सिद्ध होते हैं, ये, इसमारक्यों भवन, जब तक इंडस्वैली सिविलाजेशन का एक्सकेवेशन और एक्सकेवेशन नहीं हुआ था, जब तक उसका समनवेशन और उद्खन नहीं हुआ था, तक तक ये माना जाता था, कि भारत की सबसे प्राचीनतम सभ्यता, वैदिक सभ्यता ही है, लेकिन जब सिंदुगहटी की सभ्यता, प्रकाश में आई, तो फिर ये बात इसपश्ट हो गई, कि नहीं, वैदिक सभ्यता भारत की प्राचीनतम सभ्यता नहीं है, बलकि सिंदु सब्सक्राइब करता कि कि जब कुछ एविडेंस उस सब्सक्राइब में और सबसे एक पॉइंट एक नाम ले ले बाकी तो हम इंडेस्ट वेले सिविलाइजेशन में बात करेंगे डिटेल में कि जब रेल्वे लाइन बीचल रही थी और हरप्पा जो शहर या नगर था जब तीले मिलने लगे और जब तीले मिलने लगे तो जब उसकी खुदाई हुई तो पता चला कि यहां तो कोई नगर या शहर था और फिर पहले तो यह पता चला कि यहां कोई ना कोई बस्ती रही होगी लेकिन जब वहां पर उस बस्ती उसमें जो तो एविडेंस फांड हुए जो वहां सामागरी मिलने लगी तो उनके आधार पर यह पता चलने लगा कि यह तो एक शहरी नगरी सब्वेता रही होगी तो कोई भी नगर या भवन का एविडेंस इस बात को बताता है कि वह सब्वेता कैसी रही होगी और अगर उसमें पाई जाने वाली सामागरी का अध्यन किया जाए और सी 14 द्वारा कार्मन 14 द्वारा अगर उसकी आयू का पता लगाया जाए तो यह बात इस पश्ट हो जाएगी कि वह सब्वेता कितनी पुरानी रही होगी तो इसमारक और भवन के अंतरगत जैसे सबसे पहले हम यही देख ले सब्वेता जो सिंदु घाटी की सब्वेता है इस सब्वेता के विशय में जो नगर या भवन मिले और आउशेश श्वरूप और जब उनका अध्यान किया गया तो यह पता चल गया कि नगर विन्यास या नगर नियोजन कैसा था और फिर इस बात पर स्कॉलर्स और इतिहास वित पहुचे कि नहीं यह तो एक नगरी यह सहरी सब्वेता थी और फिर सिफोर्टीन दोरा जब उसके आयू का पता लगाया गया उनमें पाई जाने वाले चीजों का तो फिर यह बात भीस प्रष्ठ हो गई कि उसका समय क्या रहा होगा ऐसे ही जो टेंपल्स हैं मंदिर हैं मंदिरों से यह पता चलता है कि कोई भी मंदिर अगर किसी समय जिस समय का है वो तो उस मंदिर से उस समय के लोगों का उस जनता का जो धार्मिक विश्वास है जो धर्म संबंधी निष्ठा है और आध्यात्मिकता है इन सब बातों का पता चलता है अलाकि मंदिर निर्मार से पहले ही मूर्त जो मूर्त पूजा है वो शुरू हो गई थी इंडस्वैली स्युलाजेशन में मूर्त पूजा के साथ मिले है अभी हम जब मूर्तियों की बात करेंगे तो देखेंगे लेकिन मंदिर निर्मार ये गुप्त काल में शुरू हुआ तो अब जब गुप्तकाल के अंदर जो मंदिर निर्माड हुए और उस मंदिर से और मंदिर निर्माड की भी वज़े यह है कि मूर्तियों को प्रोटेक्ट करने के लिए मूर्तियों के संदक्षन के लिए मंदिर का निर्माड हुआ और मूर्तियों का निर्मार जो है वो कुशानकाल से शुरू हो गया था फिर उसके प्रोटेक्शन के लिए उसके संदक्षण के लिए गुप्तकाल में मंदिर बनने लगे अगर गुप्तकाल को ही ले तो जब वहां पर जैसे गुप्तकाल में के देवगण का जो दशावतार मंदिर है वो एक विश्ण मंदिर है और भगवान विश्ण जो है वो शेचना की सईया पर विश्राम करने की स्थिति में उनका उनको दिखाया गया है कानपूर के पास भीतरगाओं का एकीटों का बना हुआ मंदिर हैं अब अगर इस तरह के मंदिर मिल रहे हैं और इससे ये इसपष्ट होता है कि लोगों उस कुप्त काली इन लोगों की एक तो शाशक की दूसरी जंता की धार्मिक आस्था क्या रही होगी साथी साथ बिभिन संप्रदायों के बीच में समन्नवय की भी बात वैश्णाव श्यायों के बीच ये भी गुप्त काल की देन है तो मंदिर से मूर्तियों से उस समय के राजा और जंता की जो धार्मिक और आध्यात्मिक विचारधारा है इसको समझने में मदद मिलती है जैसे गुप्त काल का राजकिय धर्म वैश्रो धर्म था वैश्रो में विच्रो की पूजा होती है तो जादातर इस तरह से आप देखेंगे कि विश्र से संबंदित मंदिर हलाकि हम यह नहीं कह सकते हैं कि गुप्त काले शाशक धार्मिक रूप से बहुत ही उदार थे वो वह वैश्रोध धर्म राज्किय धर्म था लेकिन शैव और शाक्त या बहुत जैन धर्म को भी उन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया है किसी तो द्धर्म के उनके मन में कोई दुराग्रा नहीं थी तो उस अब जब दुरागर्रा नहीं थी तो 20 तो एक शब्द है कि वो धार्मिक रुप से उदार थे अगर वैश्रोध धर्म के अうतृत और किसी प्रिकार के धर्म के विकास का अगर प्रमार्ण मिलता तो इस से हाँ ठीक है कि वैश्रो का जादा हुआ क्योंकि वो उनका जो है राच्किय धर्म था तो इस तरह से इसमारक भवन मंदिर इनसे और मंदिन निर्मार की तीन शैली या फिर बिक्सित हुई नागर शैली बेसर शैली और दर्वन शैली नागर भारत की शैली बेसर सैली यह मधanu भारत की शैली है । दर्वन शैली दक्षिर भारत की शैली जो बेसर सैली वो नागर भी शाशक है और उस्सासक दोरा जो मंद्र बनवाया गया वह मंद्र उसकी विचाषरधारा को उसके धार्मिक आस्था को परलक्षित करती हैं छंदेलों ने ख़जरां कि ख़जराओं का मंद्र बनवाया कंद्रियां महा द्यो का मंद्र यहaları दिल शाष को दोरा बनवाया गया तो इससे इसपर्ष्ट होता है कि उनकी किस संप्रदाय या किस विचार किस संप्रदाय धर्म में उनकी विशेश अस्था थी तो इनसे यह जानकारी होती इसके अत्रिक्त हम यह भी देखेंगे कि जो सिक्के हैं सिक्के भी हमें प्राचीन भारती इतिहास को समझने में सहायता देते हैं समझने में सहायक है यह हलाकि सिक्को की जब बात करें तो इंडो ग्रीक रूलर के पहले या बैक्टिरियन जो ग्रीक कहते हैं जैने हम यवन भी कहते हैं इनके पहले के जितने भी सिक्के हैं वो इतिहास को समझने में बहुत सहायक नहीं है क्योंकि उनमें कब वो जारी हुए अर्था जारी होने किती थी शाशक का नाम इन सब बातों का उलेक नहीं है लेकिन सबसे पहले सिक्कों पर तो पहला तो यह है कि सिक्खे भी जो प्राचीन भारत है उस प्राचीन भारत के इतिहास को समझने में एक साधन के रूप में काम करते हैं एक साधन है एक मीडियम है एक माध्यम है लेकिन यह भी देखेंगे कि यह लेख युक्त सिक्के तो कि ऐखर किया माध्यम है तो किवन रहले जो लेकिन सिक्के है सबसे पहले भारत में यवन शाष्को ने उट्टिज किया यवन साष्कों तो हिंद युनानी भी कह सकते हैं इन्हें आप इंडो ग्रीक भी कह सकते हैं और या बैक्ट्रीन ग्रीक कह सकते हैं इन्होंने भारत में लेक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षुक्षु परकार के जो सिक्के थे उनको फालो किया अर्था सिक्कों पर लिखने का काम शुरू किया हिंद्युनानियों के बाद लेकिन हिंद्युनानियों के पहले जो भी सिक्के थे जैसे मौरेकाल में जो सिक्के चल रहे थे वो सिक्के शिक्कों पर इस तरह के उनके जारी होने की तिथी का पता नहीं चल पाता और वो सिक्के मवरकाल के सिक्के आहत सिक्के कहलाते थे आहत यह आहत सिक्के का मतलब यह है कि पंच मारक पॉइंस अर्थत उन पर व्रिक्ष, पहार, मचली, चंद्रमा इस तरह के कुछ चित्र क्या कहेंगे बलकि ठप्पे लगे होते थे अर्था सिक्के जब गर्म होते थे सिक्के की ढलाई होती थे तो उसका पहले से सांचा बना होता था ठप्पे बने होते थे उसको मार दिया जाता थे लेकिन किसी राजा का नाम पिसी राजा का चित्र या फिर कब जारी हुआ इसका पता नहीं चलता मवरकाल में तो मवरकाल के सिkkh record आहा सिkkh सिक वह होसे अब करिंदुजानियों के बाद है पिर कुषांडों के टाइम में संझने को था कुछान सासक विम कड्याफीसस था तुजल कड्याफीसस ने तांबे के सेके अंटर्डैस किये लेकिन कि कि अनिन से ने सिच्खए और काफी शुद्र विम कड्याफीसस विम शुद्त सिच्खए कि म την गुपत शाय्षकों और फिर उसने चांदी के भी सिक्के जारी किये और चंद्गुप्दुइति ने व्याग्र प्रकार के चांदी के सिक्के जारी किये तो और फिर अब जैसे अब यह देखा जाया तो समद्रगुप्त ने अपने सिक्कों पर बीड़ा उसके सिक्कों पर उसे बीड़ा वजाते कि समुद्रुभ्त भारत का एक ऐसा शाषक है जिसकी संगीत में विशेश रूची रही होगी अगर कि इसका मतलब कि उसकी शंगीत में रूची रही होगी तो संगीत में रखने वाला खवाजाशक्ता किसी के सिक्क्य पर अश्वमेध लिखा हुआ है अश्वमेध पराक्रमां की लिखा हुआ है तो इससे पता चलेगा इस और आउमंद्ध यगबि किया को हम काफी हद तक समझ पाते हैं इस्टकों के अतरिक्त स्टेच्व या मूर्ती स्क्रेप्चर मूर्तियां भी प्राचीन भारते इतिहास को समझने में सायक है अब मूर्ती अगर इंडेस वैली सिविलाजेशन में जाएं तो वहां कांसे की नर्तकी की मूर्ती मिली मात्र देवी की मूर्ती मिल रही है और इससे पता चल पा रहा है कि मात्र देवी अधिक पूजनिय थी और फिर वो समाज के विशह में हमें पता चल पाएगा कि यह मात्र सत्ता अत्मक समाज था कांसे की नर्थ की मूर्थी मात्र देवी की मूर्थी और इस तरह से पश्पतिया आदिश्यू के विश्य में भी अधाड़ा है और पश्पतिया आदिश्यू ही भारत्यूप महाद्यूप की प्राचिंतम देवता माने जाते हैं तो इसी आधार पर माने जाते हैं और उनके वर्षिप का उनके पूजा का एविडेंस कहीं न कहीं अर्थत वो इन्डस वैली सिविलाजेशन शे मिलता है तो इस बात पर इतिहासकर इस बात तक पहुंच पाते हैं इस रेजल्डर तक पहुंच पाते हैं कि अगर पुंश्पत macam आदिशिव प्रोटोशिवा कि वहां से मुर्ति या उनकी मुहर पे चित्र बना हुआ मिला तो इसका मतलब उनकी वर्षिप होती थी उनकी पूजा होती थी तो उन्हें भारतियोप महाद्यूप का सबसे प्राचिंतम देवतामान लिया गया और मुर्तियों में ब्यापक ग्रूप से मुर्ति निर्मार की जो कला विक्सित हुई वो कुशान काल से शुरू हुई कुशान काल में कनिश के शैशन काल में मुर्ति निर्मार की दो शैलिया विक्सित हो गई मूर्ति निर्मार की दो शैली विक्सित हो गई और वह एक शैली है दो तरी शैली थी गांधार शैली यह यह दो शैलिय या मूर्ति निर्माड की हैं इन दोनों शैलियों का विकास चो मूर्ति निर्माड से संबन्दित शैलिया हैं एक अमरवती शैलिजिय भी है और गंधार शैली हैं इनका विकास कनिश के टाइम में हुआ मत्रा शैली विशुद रूप से एक भार्तिय शैली है मुर्ति निर्मार की विशुद भार्तिय शैली है और अब इसमें लाल बलुवा पत्थर का प्रियोग हुआ है मूर्थी के निर्माड के लिए और बुद्ध की पहली जो मूर्थी है वो मथ्रा शैली में ही बनी हालाकि बुद्ध की ज्यादा तर मूर्थिया वो गांधार शैली में पाई गई और लेकिन पहली जो मुर्ती है और बुद्ध की गांधर शैलि की मिश्यत रूप है और जो हम यह कह रहे हैं कि यह भारतिय शैली और यूनानी शैली का के दिए जाता है इसको हिंद युनानी इंडो ग्रीक ग्रीको बुद्धिस्ट इसका इसे बामियान शैली भी कह देते हैं क्योंकि आफगानिस्तान के बामियान वाले इस्थान पर इस शैली का बहुत जादा अदभुद्ध भिकास हुआ इस लिए बामियान भी शैली कह देते है तो इस शैली और इस मूर।्तियां बन रही हैं अब उस के यह पता चल पाता है कि धार्मिक का स्थाएं या उन मुर्ति जिस शैली में मुर्तियों का निर्माड हो रहा है उससे ये पता चल पाता है कि उस समय कि लोगों का आस्था को लेकर कि इश्वर की आस्था को लेकर किस तरह की अधाड़ाय अविचार था तो ये सब बाते मुर्ति से भी हम प्राचीन भारति इतिहाज को समझ पाते हैं इसके अत्रिक्त अगर हम यह देखें कि चित्रकला पेंटिंग चित्रकला चित्रकला यह भावनों चित्र जो है वह भावनों की या भावा व्यक्ति का एक माध्यम है अर्थत चित्रों के माध्यम से किसी के भाव का पता चलता है अगर कोई व्यक्ति जिस तरह का चित्र उकेर रहा है तो उससे उसके भावनाएं परलक्षित होती हैं चित्रकला का अगर हम देखें बहुत प्राचीनतम चित्रकला का प्रमार आदी मानों जब कि कोई सभ्यता नहीं थी तब भी भीम बेटका के यह ओल्ड इस्टोनेज में पहला लेथी केज में पुरापाशान काल में जब उसकी अपनी कोई सभ्यता रही थी सिविलाजेशन नहीं था तब भी मानों तो चित्रकारी करता था इस बात का प्रमार दो भीम बेटका के मद्परदेश के भोपाल के पास जो अब्दुल्ला गंज और रायसेन वाले रूत के पास वो भीम बेटका की गुफा में चित्रकारी का जो प्रमान मिलता है तो चित्रकला में एगर हम यह देखें कि जो भीम बेटका है मत्रदेश में उस भीम बेटका की गुफा में जो चित्रकारी हुई है वो इस बात को बताती है कि मानो का ये पहला शौक रहा होगा ये पहली होबी रही होगी जबकि अभी उसे बहुत कुछ नहीं पता था सभ्यता नाम की चीज़ उसके साथ नहीं जोड सकते हैं अभी तो नॉमेडिक लाइफ यायावर की तरह भुमकड़ जीवर लेगें फिर भी उसमें चित्रकारी तो कहीं न कहें उसके इस बात का पता चलता है कि चित्रकारी उसका एक विशेश शौक था इसके अभी चित्रकला में जो आजंता की गुफाएं हैं उन आजंता की गुफाओं में यह मा और पुत्र का चित्र एक माडासन राजकुमारी का चित्र यह सब चित्र इस बात को परलक्षित करते हैं इस बात को बताते हैं कि उस समय की और यह गुप्त काल के टाइम का ही है तो उससे यह पता चलता है कि यह मा और पुत्र का जो चित्र है यह ममत्त को परदर्शित करता है तो इस तरह चित्रकला के माध्यम से भी प्राचीन इतिहास को समझने में काफी साहता मिलती है और मोहरे हैं तील यह मोहरे मोहरे या सील इंडस्वैले सैलाजेशन में सिंदुग हाटी के कई स्थलो से लोथल से मोहन जोडो से और मेसुपूटामिया में उर नामक बंदर गाथ से यहां की मोहरें वहां वहां की मोहरें यहां मिली तो अगर मोहरें एक दूसरे सभ्यता की दूसरे सभ्यता पर मिल रही हैं में मिल रही हैं तो मोहरों से ब्यापारिक तामाजिक आर्थिक इन प्रक इस प्रकार की जानकारी होती है और यह मोहरें इंडेस वाली सिवलाजेशन क तो ऐसी होती थी जो कोई भी सामान जैसे आज कोई सामान जब पैक होता है तो लास्ट में उसमें अभी भी पोस्ट आफिस में कि लास्ट में लगाया जाता है कि यह ब्रिक नहीं किया गया है तोड़ा नहीं गया ऐसे कोई भी सामान को जब यहां से वहां के लिए पैक होता तो लोथल में मेसोपटामिया की इस तरह से जो महरे मिली उनको पैक होते थे सामान उनको उसको शील लगाया जाता था तो इस बात का प्रमार होता था किसमें सामान सुरक्षित है उसको किसी प्रकार से तोड़ा नहीं गया है वो सुरक्षित हैं तो मुहरे इस बात का प्रमाण होती है कि कि सामाजिक आर्थिक स्थिति को बताती है एक तू वहाँ पर है दूसरा इंडस्वाली सिविलाइजेशन में ही जो एक मुहर मिली थी मुहर जो दोड़ में मिली नाइंटीन ट्विंटीएट में जब राखाल दास बनर जी के बाद दुबारा खुदाई का काम मैके ने करवाया मुहर जो दोड़ो में तो उसको एक स्थील लिया मुहर मिली और उस पे एक ऐसा चित्र बना हुआ था जिसके आसपस पशु थे और उसे ही जान मार्शल ने पश्पत या आदिशु या प्रोटो शीवा कहा अब इस मुहर पे जो चित्र बना हुए है तो उससे उस समय के लोगों की धार्मिक आस्था का पता चलता है पहले वाली से तो यह पता चल पा रहा था कि एक दूसरे दो सभेताओं के बीच में व्यापारिक संबंद कैसा था लेकिन यहां पर जो मुहर मिली अब पोटो शीवा कि इस से उस समय के लोगों की समन जंता के अतीत को समझ पाते हैं तो अर्कियोलाज्चल सोर्चिस के अंदर के तो यह बाते हो गई लेकिन अगर हम लिट्रेरी सोर्च की बात करें अगर है तो मोटे तोर पे हम लोगों ने ये तो देखी लिया था कि वो साहित्तिक सोर्सेज वो साहित्तिक स्तुरूत वो लिटरी सोर्सेज है कौन-कौन से उनमें हमने भारतिय साहित देखा था और फिरेशी साहित देखा था तो भारतिय साहित में भी ब्रामर साहित वाधिसाहित और जैन साहित तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि ब्रामर साहित और ब्रामर साहित अर्थात ब्रामर से इतर और ब्रामर से इतर कहेंगे तो बहुत धर्णजेंदर तो पहले हम ब्रामर साहित के अंतरगत देखते हैं कि कौन-कौन से और ब्रामर साहित में जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले ये वेध ही आता है वेध ये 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 ब्रामा साहित का मुख अंग है सबसे पहले ही से हम रखेंगे और वेद को शुर्ति ग्रंथ भी कहते हैं शुर्ति इन्हें सनहिता ग्रंथ भी कहते हैं ये सनहिता परेशान नहीं हो न तो शुर्ति या सनहिता तो शुर्ति का मतलब होता है कि वो ग्रंथ जिसका संकलन शर्वन तुन करके लिखा गया हो अर्थत ऐसा साहित तो जो शर्वन परमपरा पर आधारित हो सुनकर लिखा गया हो तो ये शर्वन वेद जो है बैसिकली शर्वन परमपरा पर आधारित हैं ये एक शर्वन परमपरा पर आधारित हैं सुनकर लिखे गये हैं और चुकि श्रौन प्रमपरा पर आधारित हैं इसलिए उनको शुति भी कहा जाता है और जो बात सुनी गई और फिर उसे लिपबद्ध कर दिया जाए कहीं पर कलेक्ट कर दिया जाए तो उसी को सनहीता कहते हैं तो इसलिए उनको सनहीता ग्रंध भी कहा गया वेत प्राचीन भारते इतिहास को समझने में बहुत हत्तक सायक है और जब वेतों की बात करते हैं तो फिर वेत के चार प्रकार हो गए वेदिया शुत कर तो पहला तो यह समझ लेना कि शरौन परमपरा पर आधारित है आप परूरूशे हैं वेत अर्थात यह मानों के मस्तिश की उपज नहीं है आप परूरूशे हैं और इनका संकलन महर्शिवेद व्यास ने किया इनका संकलन महर्शिवेद व्यास ने किया यह कृष्ण दौइपायन उन्हीं को कहते हैं महर्शिवेद व्यास यह कृष्ण दौइपायन उन्हों नहीं किया है तो यह सरौन परमपरा पर आधारित है एक बात यहां पर हम यह देख लें मैं जब यहां यह ममला है क्या अगर हम यह कह रहे हैं कि आपरूश यह हैं और फिर इनका संकलन वेदों की रचना मानों द्वारा नहीं हुई यह देवाणी हैं यह देवाणी ऐसा माना जाता है देवाणी हैं दरसल रचना और संकलन में थोड़ा सा फर्क है रचना तब कहेंगे जब वो किसी के मस्तिश की उपज हो जैसे प्रारंबिक अभिशाओं में आप इसके पहले ऐसे देखे होंगे किसी भी पोईम के लिए कविता के लिए यह कहा जाता है कि प्रस्तुत कविता के रचाईता रचना वो होती है जिसमें उसकी खुद की क्रियेटिविटी हो उसका खुद का क्रियेशन हो उसकी खुद की ठिंक हो उसका अपना खुद का चिंतन हो और फिर उसने कविता लिख दिए तो यह तो उसकी रचना है लेकिन अगर कहीं से किसी ने पढ़ा और फिर पढ़कर के और फिर उसने कुछ लिख दिया तो उसकी रचना नहीं है उसने तो संकलित किया collect किया कहीं से और पढ़ा और फिर उसको दूसरे रूप में लिख दिया या किसी ने सुना और फिर लिख दिया तो उसमें सुनी-सुनाई बात लिखी ना तो संकलन है उसका अपना creation नहीं है यह रचना और संकलन में फर्क है तो creativity नहीं होती है संकलन में डिया सुनकर कर या कई पढ़ करके सफूर्ष कोई व्यकति जब कोई बुक लिखे लिख तो बुक जो लिख रहा है तो उसकी रचना नहीं है वह संकलन है क्वेय को उसने कई बुके पढ़ी और पढ़कर के उनके अधार पर उसने अपनी बुक लिख दी तो उसमें नया कुछ नहीं है वो कलेक्शन है संकलन है तो चुकि महार्श वेद्व्यास ऐसा माना जाता है कि देवताओं की वाड़ी हैं रिश्यो मुनियों ने सुना फिर दूसरे पीड़ी को सुनाया उसने अगली वाली पीड़ी को सुनाया और फिर महार्श वेद्व्यास ने जब सुना तो उसको संकलित कर दिया कि इसलिए यह कहा एक तरफ यह होता है कि आप पवरोशे है और दूसरी तरफ यह का जाता है कि महार्श वेद्व्यास ने संकलन किया एक तो यह बाती स्पष्ट हुई तो वेदिया शूतिया संहितागरन्थ चार हैं रिगवेद्ध यजुरवेद्ध सामवेद और अथरवेद यह चारवेद है रिगवेद सबसे प्राचीनतम वेद है सबसे पुराना वेद है यह और रिगवेद जैसा कल हमने बात किया कि बोगच कोई अवलेक आरियों के विशय में जानकारी देने वाला जो पुरातात्तिक साक्ष है वो बोगच कोई अवलेक है एशिया माइनर में पायागा टर्की के पस कलम लोगों ने उस पर बात किया वैसे अगर हम साहित्तिक स्रोथ की बात करें कि आरियों के विशय में कौन सा स्रोथ है कौन सा स साहित्तिक स्रोथ है जो आरियों के विशे में जानकारी देता है तो वह रिगवेद हैं रिगवेद आरियों के विशे में जानकारी देने वाला एक गरंथ है साहित्तिक स्रोथ है और आरियों सबसे पहले यह आपको आडिया होगा थोड़ा सा फिर आगे हम देखेंगे कि सब आरियों के विशय में जानकारी देने वाला एक साहित्तिक सोत है और आरियों की तमाम जानकारी जैसा वो रिग्वेद में मिलती है रिग्वेद में 10 मंडल हैं 1028 सूप्थ हैं और 10500 सी रिचाएं हैं पद्यात्मक शैली में लिखा गया है ये इसलोकों और रिचाओं का संग्रह है दो से साथ तक के इसके मंडल बहुत प्राचीन है अधिक प्राचीन है उनको वन शिया गोत्र मंडल कहते हैं फिर बाद में पहला वाला मंडल जुड़ा और फिर नौवा जुड़ा लाश्ट में 10 मंडल है और फिर 1028 सूप्थ और 10500 सी रिचाएं हैं अब रिग्वेद का जो दस्वा मंडल है उसी में चातुर वन विवस्था का उलेख है ब्राह्मान चत्रिवैशुद्र लिग्वेद के दस्वे मंडल के पूरिशुक्त में अब यहां पे जो चारो वनों का उलेख है इससे बात यह बात इस्पष्ट होती है कि वैदिक काल में वन विवस्था रहां गई तो से लाजरेशन में वन विवस्था का कोई पता नहीं यह अता पता नहीं था कि लेकिन वैदिक काल्म में वैदिक सभ्णिता में आरियों удin die व॥ में गई था अम तब को कोई आदमी तो है नहीं जो आज वण्वेवस्था के विशे में हमें बताए उससे तो जनकरी हमें मिल नहीं रही इतना दील हो तो होता नहीं विखती तो जाहिर सी बात है कि अगर रिगवेद हमें बता रहा है उतके दस्वे मंडल में पुरुशुक्त में चारों वणों का उलेक है तो इसका मतलब ये ततकालीन सामाजिक स्थिति को बया कर रहा है वण विवस्था को बता रहा है तो एक तो ये दूतरा रिगवेद के अत्रिक्त और इसके फिर रिगवेद को समझने के लिए और हर वेद को समझने के लिए वो ब्रामर गंथ हैं वेदों के व्याक्या गरंथ हैं एक्सप्रेंट्री बुक हैं विविचना ग्रंथ हैं वेद एक तो वैदिक संस्कित में हैं उनको समझना तो बड़ा मुश्किल के बाद थी पढ़पाना ही बहुत कठिन था आँ तो फिर व लुटों को समझने के लिए ब्रामट्रंद ग्रंथ की रचना हुई अब जीसσε region तो पाठ करने वाला एक पुरोहित होता था जैसे रिग fed का जो पाठ करने वाला पुरोहित होता है होता होता था जो उसका पाड़ करता था उसको बताता था उसके विशय में और रिगवेद का जो उपवेद है वो आयरुवेद है कि इसका उपवेद हम अभी शॉट में सब चीजे समझ रहे हैं कि दूत्रा इस जो रिगवेद के तरिक्त दूसरा यजुरवेद है यजुरवेद में यग और कर्मकांडो का उलिक है ये पद्यात्मक के साथ सथ गर्द्यात्मक भी है और यही यजुरवेद ही है जिसके दो भाग है एक तो शुकली यजुरवेद और दूसरा किश्री यजुरवेद इ लेकिन जो पद्य अत्मक और गद्य अत्मक दोनों है तो अब यह इनकी अंदर जो बाते हैं फिरिशके भी अपने ब्रामण गंत रिये स्ट पद अंति रिये उस अब जो शत्पत ब्रामण में कृषि से संबंदित तमाम बाते हैं शत्पद ब्रामण में कृषी कर्म से संबंदित ततकालीन उस समय की जो इक ग्रामीड विवस्था है अर्थ विवस्था है तो शत्पद ब्रामण में कृषी से संबंदी जुताई बुवाई कटाई मड़ाई इन सब बातों का उलेक है तो ये सब बातें आज तो कोई बताने वाला है नहीं तो इन ही ग्रंथों से पता चल पाता है कि वह कृषी प्रधान अर्थवस्था थी कि अर्यों की यद्यप की पर सुचारण भी उनका था फिर बाद में मिशित हो जाती है वो लेकिन मिशित अर्थवस्था तो अब ये कि एक तो ये यजुरवेद कभी जो गायन करने वाला होता था अधुवर्यों कह लाता था जो उसका पाड करने वाला प्रोहित होता था तुसरा सामवेद है सामवेद साम का मतलब गान होता है और सामवेद से ही संगीत का जनक हुआ संगीत के जो स्वर है सारेगा मापाधा नीशा इसका इसकी उत्पत्ति ये सामवेथ से हुई तो सामवेथ से जो गायन विद्या है उसका विकासोर अब सामवेथ के जो ब्रामहर ग्रंत हैं वो पंचविष खडविष मेन है बकि और भी चांदोगवेथ से पंचविष खडविष और जो इसका पुरोहित होता था वो उदगात्री या उदगाता है जो पुरोहित पाट करता थे और जहां रिगवेद का जो उपवेद है वो आयुरवेद है वहीं पर जो यजुरवेद है उसका धनुरवेद है और सामवेद का उपवेद गंधरवेद है और सामवेद से इस तरह से गायन विद्या का विकास हुआ गायन कला का विकास हुआ और इन तीनों को कलेक्टिवली उत्रवेद कह दिया जाता था वेदास ट्रायों वेदास ट्रायों में अथरवेद नहीं है हाला कि रिगवेदिक काल में इन ब्रामर साहित में एक ही है जो रिगवेदिक काल में लिखा गया वो रिगवेद है बाकी सब का संकलन पूष्ट वैदिकेज में यानि कि उत्तर वैदिकाल में हुआ अथरवेद अन्तिमवेद है अब इस अथरवेद का जो पुरोहित था वो ब्रह्मा कहलाता था इसका जो उपवेद है अथरवेद का वो इस्थापत के विशय में अथरवेद आप कह सकते हैं शिल्पवेद या इस्थापत जो इसका उपवेद है और अथरवेद ये सबसे अन्तिम है और इसमें आउशदियों, तंत, मंत और जादू टोना ऐसी बाते हैं इससे ये पता चलता है कि कहीं ने कहीं उस समय भी इस तरह के धार्मिक मान्नताओं के लोग उस समय विश्वास करते थे यग कर्मकांड का यहां परूलेक है या जरुवेद में इस तरह का इसका मतलब यग कर्मकांड काउलेक यग कर्मकांड उसमें धार्मिक जो है वो कारियों का एक पाट था तो इन सब से आरियों का जो धार्मिक और सामाजिक जीवन उनके विशे में जानकारी मिलती है अच्छा अब इन के साथ साथ जो यही पर ब्रामर गरंत और ब्रामर गरंत जैसा आपने बताया प्रामर गरंत बैसिकली इनके व्याक्षा गरंत थे फिर रिश्यो मुनियों ने जंगल में जिन रचनाओं को किया वो फिर आरनक कहला है आरनक को रहस वादी गरंत बोलते हैं बड़े रहस वादी रहस में बातें उनमें हैं दूसरा उपनिशद या वेदान्त ये वेदों के अंतिम भाग हैं ये वेदों के अंतिम भाग हैं लास्ट पाइट हैं और ये वेदों के दार्षनिक और आध्यात्मिक पाइट हैं कि दार्शनी के ओम कि आध्यात्मिक पाइट है यह वेदों के कि यह कि अर्थत फिलोस्पिकल स्पीचूल पाइट है यह उपनिशत 108 उपनिशत हैं इसमें ब्रहदार्य उपनिशत जाबलो उपनिशत च्छांदोक उपनिशत कठोपनिशत मुंडको उपनिशत मांडको उपनिशत ऐसे करके हर अभी अंदर तो हम देखेंगे इन उपनिश्टों के माध्यम से भी अब जैसे जो भारत का आधर्श वाक्य है इसमेल मुंडक उपनिशत से लिया गया है मांडूक से नहीに मांडूक उपनिशत मांडूक अलग है मंडूक अलग शापनिश्थ में JI請ài पनिषृति एगार्गी यागवक संभाथ यागवक संभाथ यागवक मैत्री संभाथ इसमद भी रहदारनों का अपनिश्ध में को कि चाणदोग पनिश्द में जो तीन आश्रम को कि में अट पर जा बोलो जाबलोप निशद में चारो आश्रमों का उलेक हो गया तो अब जैसे जाबलोप निशद में चारो आश्रमों का उलेक है कि इसमें चार आश्रम इसका मतलब इसमें आश्रम विवस्था का उलेक है जाबलोप निशद में ये और पहली बार चारों आश्रम का उलेख है आपर ब्रमचर, ग्रहस्त, सन्यास और वानक्रस्त ये चार आश्रम है अगर जाबोलोप निशत में चार आश्रमों का उलेख मिल रहा है इसका मतलब ये हुआ कि उस समय की सोसाइटी में उस समय के समाज में आश्रम व्यवस्था थी तब कोई वेक्ति तो अब है नहीं जो बताएगा और आश्रम व्यवस्था ये जीवन जीने के चार सोपान थे, चार चरण थे, चार स्टेप्स थे फिर हम उनके अंदर जबाएंगे वहां पर वैदिक कल्चर पर तो देखेंगे क्यों बनाए गए थे तो ये हैं ऐसे ही पुरान इस्मृतियां महाकाब्य ये हैं पुरानों में आपको ऐडिया ही हे 18 पुरान होते हैं सबसे प्राचीर और प्रामारिक पुरान मत से पुरान है मत से पुरान है ये पुरानों के माध्यम से कई वंशों के विशे में जानकारी मिलती है जैसे मत्ष पुराड ही है तो यह साथ वहां मन्ष के विशे में जानकारी देता है और विश्ण पुराड है वो मौरवंश के विशे में जानकारी प्रदान करता है वायू पुराड़ ये गुप्त वन्ष के विशे में जानकारी देता है अब वायू पुराड़ विश्ण पुराड़ मत्स पुराड़ ये सब जो जानकारी दे रहे हैं तो कही न कहीं ये प्राचीन भारती एतिहास को हमें समझने में हमारे समझने के साहित्तिक स्रोत हैं एक तो यह कि इस मृतियों में सबसे कि ऐसा माना जाता है कि यह मनुस्मृति तो मनुस्मृति और यह चितने भी पुराण और मनुस्मृतियां हैं यह ब्राम्हर साहित्त के और बाद की रचनाये हैं आप यह कह सकते हैं कि इन्हें आप कि वैद ब्राम्हर साहित्त वैदिक साहित्त की जो रचनाये हैं उपनिशत्त तक उनके और बाद में इसके अतरित वेदांग आते हैं कि वेदांग करें कि नहीं बंद करें कि वेदांग के अंतर करत हम यो लोग हम लोग यह देखेंगे कि वेदांग छे होते हैं शिक्षा कल्प निरुक्त व्याकरण छंद जतिश वेदांग वेदों के अंग हैं बहुत अच्छी तरीके से वेदों को इनी वेदांग के माध्यम से समझा जा सका अगर किसी को किसी भी भाषा या साहित की मौलिक रूप से मुलभूत जानकरी अगर चाहिए तो उसका व्याकरण तो पता होना चाहिए तो जब यह आए शिक्षा कल्प निरुक्त व्याकरण छंद जतिश तो वेदों को बहुत अच्छी से समझा जा सका खड़दर्शन ऐसे ही हैं महा कब्य हैं रामयन महा भारत इन सब के माद्यम से यह सभी के सभी प्राचीन भारतिय इतिहास को समझने के साहित्तिक स्रोत हैं इन सब के माद्यम से हम समझ पाते हैं तो आज की इस class में हम लोगों यह देखा, इतना ही, thank you so much.